आए प्रिंट्स एक कोमन सी प्रॉलम के ओपर न है कि यह वीडियो बना रहो थे बिसिकली वह common problem क्या है जब हमारे website developers वेबसाइट डवलपर को सबसे जादा problem कहां आती है वह problem किया आती है कि suppose कि आप लोगों ने अपने किसी क्लाइंट के लिए एक website बनाई और आप लोगों ने उसके लिए hosting परचेस की आप लोगों ने उसकी पुरी website complete करके लिए अब थोड़े थोड़े टाइम बाद आपकी क्लाइंट की तरफ से आपको एक problem face करनी पड़ रही है वह problem क्या है कि आपका क्लाइंट आपको बार बार कॉल करके कह रहा है कि जो आप लोगों ने होस्टिंग लिए है आपकी website ओपन होने में बहुत टाइम लगा रही है तो उस कई बार यह ऐसा लगता है कि अगर हम लोगों अपनी website की hosting कि अगर लोगो नेम सर्वर को चेंज करना है अगर हम लोगों अपनी website की hosting को फ्रास्फर करना है फ्रॉम बंसार नादर सर्वर तो उतने पर्टिकुलर टाइम के लिए अगर मालों एक search engine में काई बार क्या होता है सर्च इंजन अप्डेट और में 72 ले लिए तो हम लोगों कि हमारी website जब तक हम लोग पुर्ली अपडेट नहीं करते हैं पुर्ली हमारी पूरी website फ्रास्फर नहीं हो जाएगी उस पर्टिकुलर टाइन के लिए हमारी website जो है वो बंद रही है तो हमारे क्लाइन के लिए ब पूरानी वेबसाइट को बंद मत कीजिए जब तक यह पूरानी वेबसाइट को बंद मत कीजिए जब तक कि पूरा का पूरा नेम् सर्फर पे पूरा का अपके बैदक ऑपर इंस्टॉल नहीं हो जाता आपकी सेम वेबसाइट तूसरे नेम् सरवरस पर जब तक नहीं चल जाते तब तक आप अपलोग अज़ूर गयामनिे बूंद करने कि आफ को जूंए नहीं है वीज़ इपको पाइब केंड पूरी की बेथे स्टाइप को इंस्टाब करते है। जब वह फुल फुलि इंस्टॉल पहले उनको time लग रहा था पूछ नेघनो सेकिंड या कुछ 2000 लग रहे था है आपकी वेपसीट को ओपन करने में अब वो टाइम लग रहा है आपकी वेपसीट बहुत अच्छे लेवल पर जल्दी जल्दी ओपन हो रही है कि आप लोग है लोगोने अपनी वेबसेट का एक आगया कि आप नेम सर्वर पे पूरा बैकप रखे FTP की थ्रू, FTP की थ्रू, FTP, File Transfer Protocol की थ्रू या FileZilla की थ्रू जैसे भी है आप लोग उस नहीं नेम सर्वर के अंदर अपनी वेबसाइट को प्रॉपर इंस्टॉल कर सकते हैं, नहीं आपके वेबसाइट हैंग होगी, नहीं Thank you so much.